अगर दो चीज़ें आपको पता रहेंगी, एटॉमिक नंबर आप रख दीजिए, आर रख दीजिए, बाकी चीज़ें तो इसमें दोनों कांस्टेंट ही हैं। आप उस इलेक्ट्रॉन का क्या बता सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी बता सकते हैं। Hello everyone, welcome to another lecture of chemistry. आज हम अपने केमिस्ट्री के Atomic Structure वाले चैप्टर को आगे प्रोसीड करेंगे। इस चैप्टर के अभी तक पाँच लेक्चर्स आ चुके हैं, ये लेक्चर नंबर सिक्स है। अगर अभी तक आपने उन लेक्चर्स को विज़िट नहीं किया है तो आप उनको विज़िट कर सकते हैं और उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे या ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर भी आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो अगर आप केमिस्ट्री में अपने बेस को मजबूत करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़िए, आपको बेसिक से केमिस्ट्री पढ़ाया जाएगा ताकि आपके कोई भी क्वेश्चन JEE मेंस या फिर NEET में गलत ना हो पाएँ और आप बोर्ड्स में भी अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएँ, इसकी हमारी पूरी कोशिश है। तो Atomic Structure में हम Retherford's Atomic Model को आज डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम अल्फा स्कैटरिंग Experiment देख चुके हैं, distance of closest approch या फिर इम्पैक्ट पैरामीटर्स पर हम लोगों ने Numerical भी देखे हैं। और न्यूक्लियस के डिस्कवरी के बाद rutherford ने अपने नए Atomic Model को सबके सामने क्या किया, पेश किया और ये बताने की कोशिश की कि एटॉमिक, अ, जो स्ट्रक्चर है या एक एटम का जो शक्ल होना चाहिए वो थॉमसन के मॉडल के अकॉर्डिंग नहीं होना चाहिए, क्योंकि थॉमसन का मॉडल बिल्कुल भी आपको अल्फा स्कैटरिंग Experiment एक्सप्लेन कर कर नहीं बता सकता है। तो आज हम लोग Retherford's Atomic Model देखेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि rutherford के अकॉर्डिंग मॉडल की शक्ल या मॉडल का आपका कह सकते हैं, अ, मॉड, आपका एटम जो है वो कैसा होना चाहिए दिखने में, ये आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो Retherford's Atomic Model हम लोग देखना शुरू करते हैं। सबसे पहले, अ, it is given by Ernest Rutherford in 1911। तो 1911 में आपके rutherford ने, अर्नेस्ट rutherford ने इस Atomic Model को दिया था। उन्होंने 1909 में न्यूक्लियस की डिस्कवरी की थी और उसके दो साल के स्टडीज़ के बाद उन्होंने अपने Atomic Model को सबके सामने पेश किया। इस Atomic Model के मेन पॉइंट्स क्या हैं, हाईलाइटेड पॉइंट्स क्या हैं, ज़रा हम उनको डिस्कस कर लें ताकि हमें जान पाएँ कि आपके rutherford क्या सोचते हैं, उनकी थिंकिंग क्या है एटम को लेकर, वो एटम को किस फॉर्म में देखना पसंद करते हैं, वो किस फॉर्म में इमेजिन करते हैं। तो हम भी ज़रा देखते हैं rutherford के उस मॉडल को और हम भी देखते हैं कि क्या हम उनके अकॉर्डिंग मॉडल को या एटम के मॉडल को देखकर खुद को सेटिस्फाई कर पाएंगे कि नहीं कि, कि सच में एक एटम ऐसा ही होना चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट इनके मॉडल का, तो देखिए ये सारे पॉइंट्स आपके rutherford's के Atomic Model के पॉइंट्स हैं। देखिए सबसे पहला पॉइंट हम लोग डिस्कस करते हैं rutherford के मॉडल का। Atom is spherical in shape and maximum part of atom is hollow. तो देखिए सबसे पहला पॉइंट जो आपके rutherford ने एटम के बारे में बताया है वो थॉम्सन से तो मैच करता है किस मामले में, शेप के मामले में। थॉम्सन का भी कहना था कि एटम कैसे होते हैं, स्फेरिकल शेप के होते हैं। इनका भी वही कहना है कि उनका शेप स्फेरिकल होता है, लेकिन दोनों लोग के इस पॉइंट में एक मेजर डिफरेंस है। आपके थॉम्सन ने कहा था कि एटम में पूरा का पूरा पॉजिटिव मास पूरे एटम में क्या रहता है, फैला हुआ रहता है। तो आप ऐसा समझिए कि पूरा का पूरा जो एटम है वो सॉलिड है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है ना। लेकिन आपके rutherford का ऐसा कहना है कि एटम पूरी तरीके से सॉलिड नहीं होता है, उसका मैक्सिमम पार्ट, पार्ट क्या होता है आपका, हॉलो होता है। उसके मैक्सिमम पार्ट में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, छोटे-छोटे सब पार्टिकल्स मिलेंगे जैसे इलेक्ट्रॉन जैसे लोग, लेकिन बाकी का पार्ट उसका मैक्सिमम क्या रहेगा, हॉलो रहेगा। ये आपको पहला पॉइंट यहाँ ध्यान रखना है। क्यों हॉलो रहेगा, तो इसका जवाब हमें अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में मिल चुका है। आपको पीछे के लेक्चर्स में मैंने पढ़ाया है कि एटम की हॉलो-, हॉलोनेस को आपके rutherford ने किस तरीके से प्रूफ किया था, तो उन लेक्चर्स को देखिए, विजिट करिए। और उसके बाद हम अगले पॉइंट पर आते हैं। At the centre of atom whole positive charge of atom is concentrated which is known as nucleus. और उन्होंने ये इमेजिन किया कि आपके एटम के सेंटर पर एक छोटा सा पार्ट होता है, रिजिड पार्ट होता है, जिसके ऊपर पूरा का पूरा क्या पाया जाता है, एटम का पॉजिटिव चार्ज पाया जाता है। और ये उन्होंने क्यों इमेजिन किया था, इसका जवाब भी आपको अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में मैंने देकर रखा है। अल्फा के, अल्फा पार्टिकल्स के स्कैटर होने के पीछे इस न्यूक्लियस के पॉजिटिव चार्ज का ही एक बड़ा रोल था। तो आप उन लेक्चर्स को प्लीज़ विजिट करिए और देखिए, ताकि आपको ये पॉइंट्स ज़्यादा क्लियरली समझ में आएँ और आप अच्छे से उस चीज़ को समझ पाएँ और जान पाएँ। तो देखिए पहला पॉइंट आपका है कि एटम स्फेरिकल होता है और उसका मैक्सिमम पार्ट हॉलो होता है, क्योंकि मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल एटम्स को ईजिली क्या कर करके चले गए थे, पेनिट्रेट कर कर चले गए थे, इसीलिए rutherford ने इस पहले पॉइंट को इमेजिन किया है। दूसरे पर क्योंकि वो पेनिट्रेट कर कर तो चले गए थे लेकिन स्कैटर होते हुए गए थे, बिखर कर गए थे, तो उन्होंने ये इमेजिन किया कि आपके न्यूक्लियस पर पॉजिटिव चार्ज होगा, इसीलिए आने वाले अल्फा पार्टिकल्स जिन पर खुद पॉजिटिव चार्ज होता है वो आते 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 रिपेल हो गए होंगे और स्कैटर कर कर चले गए होंगे। तो इस वजह से उन्होंने ये माना कि आपका सारा का सारा पॉजिटिव चार्ज कहाँ होता है, एटम के सेंटर पर होता है, जिसको उन्होंने क्या नाम दिया, न्यूक्लियस नाम दिया। अगला है आपका in hollow part of atom negatively charge electrons are present. तो आपका ये जो न्यूक्लियस के बाहर हॉलो पार्ट आपको दिख रहा है, जो आपको यहाँ पर खाली पार्ट दिख रहा है, इसी में कौन रहते हैं, निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, जो कि अगल-बगल उसके क्या करते रहते हैं, रिवॉल्व करते रहते हैं, लगातार चक्कर काटते रहते हैं। यहाँ दो पॉइंट्स बहुत ज़रूरी है समझना हमें, क्योंकि आपके मन में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। पहला, rutherford को ऐस-, ये क्यों लगा कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर नहीं, न्यूक्लियस से बाहर ही होना चाहिए? भाई इसके तो कोई उनके पास एविडेंस थे नहीं ना कि इलेक्ट्रॉन कहाँ रहता है, तो उन्होंने क्यों ये एकदम गारंटी के साथ कहा कि इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के अंदर पुटअप नहीं करना चाहिए बल्कि वो बाहर होना चाहिए? और बाहर रहते हुए भी उन्होंने ये क्यों इमेजिन किया कि वो रिवॉल्व करना चाहिए? भाई आप ये भी तो सोच सकते थे कि वो बाहर वाले पार्ट में चुपचाप बैठा रह सकता है, लेकिन rutherford ने ऐसा इमेजिन नहीं किया। इन दोनों पॉइंट्स को हम लोग जरा समझने की कोशिश करते हैं। पहली चीज तो आपके rutherford ने इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के अंदर इसलिए इमेजिन नहीं किया क्योंकि न्यूक्लियस के प्लस को आप सेफ रखना चाहते हैं। क्यों सेफ रखना चाहते हैं? क्योंकि अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट न्यूक्लियस के पॉजिटिविटी का या न्यूक्लियस के पॉजिटिव होने का ज़्यादा क्या करता है, समर्थन करता है, या ज़्यादा उसके फेवर में आपको दिखाई देगा। तो पक्की बात है, अगर आप अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो आपको न्यूक्लियस के ऊपर प्लस चार्ज ही इमेजिन करना पड़ेगा। और अगर आपने न्यूक्लियस के अंदर इलेक्ट्रॉन को पुट कर दिया तो न्यूक्लियस का प्लस इलेक्ट्रॉन का माइनस दोनों मिलकर न्यूट्रल हो जाएंगे, यानी कि न्यूक्लियस कभी भी अल्फा पार्टिकल्स को स्कैटर नहीं करेगा, बिखेरेगा नहीं। अगर अल्फा पार्टिकल इस तरफ आएंगे तो वो सीधे चले जाएंगे, कभी भी स्कैटर नहीं करेंगे। तो स्कैटर करने के लिए या स्कैटरिंग होने के लिए न्यूक्लियस पर पॉजिटिव का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए उसके पॉजिटिविटी को हम डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे। और इसीलिए rutherford ने भी क्या किया कि आपके इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के अंदर इमेजिन ना कर कर न्यूक्लियस के बाहर इमेजिन किया। क्या ये फर्स्ट पॉइंट आपको क्लियर है कि आपके rutherford ने इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के अंदर क्यों इमेजिन नहीं किया? क्योंकि अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट ये शो करता है कि न्यूक्लियस के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है और अगर हमने इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के अंदर भेज दिया तो न्यूट्रल हो जाएगा, और जो कि सही है नहीं, क्योंकि स्कैटरिंग का एक्सपेरिमेंट क्लियरली ये शो करता है, सपोर्ट करता है कि आपका न्यूक्लियस पॉजिटिवली चार्ज है। तो अब इसके बाद दूसरा पॉइंट हम लोग डिस्कशन करते हैं कि चलो मान लिया कि हम आपके न्यूक्लियस के, अ, पॉजिटिविटी को मेंटेन रखने के लिए इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस के अंदर नहीं मानते हैं, बाहर मान लेते हैं। लेकिन बाहर आपने जब इसको इमेजिन किया है या rutherford ने इमेजिन किया है तो इसको रिवॉल्विंग स्टेट में क्यों रि-, अ, इमेजिन किया है? वो ये भी तो मान सकते थे कि यहाँ बाहर इलेक्ट्रॉन्स जो रहते हैं निगेटिवली चुपचाप बैठे रहते हैं। तो एक बात समझिए, यहाँ पर पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस है और यहाँ पर निगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन है, और पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियसेस हमेशा इलेक्ट्रॉन्स को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, या दुनिया का कोई भी पॉजिटिव चार्ज हमेशा निगेटिव को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। अब एक बात समझने की कोशिश करिए, जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पर एक रस्सी ले लूँ और रस्सी से इस चौक को क्या कर दूँ, बांध दूँ, तो ये नीचे इस तरीके से क्या करता रहेगा, हैंग होता रहेगा। अब अगर मान लीजिए कि मैं इसको जोर से पकड़कर धागे को धीरे-धीरे घुमाना शुरू करूँ, तो आप क्या इमेजिन करेंगे, ये जो चौक रहेगा ये धीरे-धीरे कर कर एक सर्कुलर पाथ पर घूमने लगेगा। और देखिए सर्कुलर पाथ पर एकदम बढ़िया से अगर आप घुमाना चाहते हैं तो आपको काफ़ी तेज़ घुमाना पड़ेगा। आप जितना तेज़ घुमाएंगे ये उतना बढ़िया सर्कुलर पाथ पर घूमेगा। अब यहाँ दो चीज़ें समझने वाली है। पहले ये ऐसे सर्कुलर पाथ में क्यों नहीं घूम रहा था और ऐसे नीचे क्यों था, तो इसका मेन रीजन था कि इसके ऊपर क्या लग रहा था, ग्रेविटेशनल पुल, और इसका ग्रेविटेशनल पुल इसको कहाँ ले जा रहा था, नीचे ले जा रहा था। इसी वजह से आपका ये चौक जो रस्सी से बंधा हुआ था या थ्रेड से आपने इसको टाई अप कर कर रखा था, ये नीचे की तरफ जा रहा था, क्योंकि इस पर ग्रेविटी अपना काम कर रहा है और ग्रेविटी इसको नीचे लाना चाह रहा था। फिर अब क्या हुआ, जब हम इसको सर्कुलर पाथ पर घुमाने लगे, जब हमने जोर जोर से घुमाना शुरू किया तो ये ऐसे घूम रहा है। क्या अब इस पर ग्रेविटी नहीं लग रही है? ग्रेविटी अभी भी इस पर लग रही है, लेकिन अब हमने इसको एक एक्स्ट्रा फोर्स दे दिया है जो कि इसको सर्कुलर पाथ पर घुमा रहा है। सर्कुलर पाथ पर जो फोर्स किसी भी पार्टिकल को रोटेट कराता है या उसको सर्कुलर पाथ पर घुमाता है, उस फोर्स को हम लोग सेंट्रीपिटल फोर्स कहते हैं। और यहाँ पर जो सेंट्रीपिटल फोर्स मिल रहा है आपके इस पार्टिकल को, वही इसको लगातार सर्कुलर पाथ पर मेंटेन रखेगा और नीचे नहीं जाने देगा, नीचे नहीं गिरने देगा। अब अगर आपने यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को चुपचाप इमेजिन कर लिया होता, तो चुपचाप इमेजिन करने की वजह से होता ये कि ये प्लस इस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेता और प्लस माइनस मिलकर न्यूट्रल हो जाते, तो फिर वही दिक्कत आती कि आप न्यूक्लियस के पॉजिटिविटी को मेंटेन नहीं, नहीं रख पाते। ठीक, तो अगर इलेक्ट्रॉन इसके अगल-बगल रिवॉल्व होने लगे और इसको अगर सेंट्रीपिटल फोर्स मिल जाए तो क्या ये जाकर उस न्यूक्लियस पर गिरेगा? जैसे ये आपका चौक था जिसको हमने सर्कुलर पाथ पर घुमाना शुरू किया था, ग्रेविटेशनल पुल लगने के बाद भी ये नीचे नहीं जा रहा है क्योंकि हमने इसको सेंट्रीपिटल फोर्स से लगातार स्पीड में घुमाना शुरू कर दिया है। उसी तरीके से इलेक्ट्रॉन अगर स्टेशनरी था तब तो न्यूक्लियस पर जाकर गिर जाता, लेकिन आपने उसको सर्कुलेटरी मोशन दे दिया है, उसको सेंट्रीपिटल फोर्स दे दिया है और ये सेंट्रीपिटल फोर्स उसको न्यूक्लियस के ऊपर कभी भी गिरने नहीं देगा। इस वजह से आपके rutherford ने इमेजिन किया कि आपका इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बाहर होता है ताकि न्यूक्लियस के पॉजिटिविटी को डिस्टर्बेंस ना हो और इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस पर आकर ना गिरे, इसलिए उन्होंने ये इमेजिन किया कि वो सर्कुलर पाथ पर क्या करता रहता है, गोल गोल घूमता रहता है, सर्कुलर पाथ पर चक्कर काटता रहता है, ठीक है ना। उसके बाद उन्होंने क्या कहा है, the centripetal force required for circular motion of electron is provided by electrostatic, uh, attraction force between nucleus and electron. देखिए अब एक बात और समझिए, कि यहाँ पर हम लोग को सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ से मिलेगा, क्योंकि मैंने अभी कहा कि आप धागे को पकड़िए और उसको ज़ोर ज़ोर से घुमाना शुरू करिए। तो अगर हम धागे को पकड़कर उसको ज़ोर ज़ोर घुमाना शुरू करेंगे तो वो एक सर्कुलर पाथ पर क्या करना शुरू कर देगा, घूमना शुरू कर देगा। उसको सेंट्रीपिटल फोर्स कौन दे रहा है? तो जवाब ये है कि जब आप धागे को खुद पकड़ कर रखते हैं तो आपका ये चौक हमेशा, क्योंकि आप मोशन देकर रखे हैं तो ये हमेशा बाहर की तरफ भागना चाहता है। तो ये चौक बाहर की तरफ जा रहा है, धागे को अपनी तरफ खींच रहा है। आपने जोर से उंगली से पकड़ कर रखा है, आपने धागे को अपनी तरफ खींच कर रखा है, आपके उस धागे के अंदर क्या डेवलप होगा, टेंशन अराइज होगा। और यही धागे का टेंशन फोर्स जो है आपके उस चौक को क्या दे रहा है, सेंट्रीपिटल फोर्स दे रहा है। तो यहाँ पर ऐसा कौन सा फोर्स है जो इलेक्ट्रॉन को सेंट्रीपिटल फोर्स दे सकता है? और सेंट्रीपिटल फोर्स देखिए टूवर्ड्स दोनों की तरफ लगता है। जैसे मैंने कहा कि आप धागे से खुद की तरफ भी खींचेंगे और ये चौक अपनी तरफ भी खींचेगा। तो ये जो आपका सेंट्रीपिटल फोर्स यहाँ पर अराइज होगा टेंशन फोर्स की वजह से, वो आपको सर्कुलर पाथ पर मेंटेन रखने के लिए मदद करेगा, हेल्प करेगा। तो ऐसे ही यहाँ पर भी तो हमें एक सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होगा जो इस इलेक्ट्रॉन को क्या करे, सर्कुलर पाथ पर घुमा सके। तो यहाँ पर भी एक सेंट्रीपिटल फोर्स प्रेजेंट है। कौन सा सेंट्रीपिटल फोर्स प्रेजेंट है, किसके फॉर्म में? तो वो प्रेजेंट है आपके इस न्यूक्लियस के प्लस और इलेक्ट्रॉन के माइनस के बीच में लगने वाले अट्रैक्शन फोर्स की वजह से। देखिए अभी आप कूलम का इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स नहीं पढ़े हैं, लेकिन फिर भी आपने टेंथ क्लास में या पीछे के क्लासेस में इतना तो स्टडी जरूर किया होगा कि पॉजिटिव चार्जेस हमेशा निगेटिव को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं, निगेटिव नेगेटिव को निगेटिव को रिपेल करते हैं और पॉजिटिव पॉजिटिव को रिपेल करते हैं। क्योंकि आपके न्यूक्लियस के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन पर आपके कैसा चार्ज है, निगेटिव चार्ज है। तो पक्की बात है आपका ये न्यूक्लियस इस इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा होगा, अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा होगा। यानी कि ये जो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स होगा ये दोनों तरफ को लगता है। आपका न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करता है और आपका इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस को अट्रैक्ट करता है by the means of Newton's third law. Newton का थर्ड लॉ क्या क्या, क्या कहता है, every action is an equal and opposite reaction. ठीक, तो कोई भी एक्शन होगा उसका एक अपोजिट रिएक्शन तो आपको मिलेगा ही। अगर न्यूक्लियस उस इलेक्ट्रॉन को खींचेगा तो आपका इलेक्ट्रॉन भी प्रोटॉन को क्या करेगा, सॉरी इस न्यूक्लियस को क्या करेगा, खींचेगा। अब एक बात समझिए कि अगर ऐसा है यहाँ पर तो हम तो ये समझ रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं गिर रहा है। जैसे एक बात समझने की कोशिश करिए, ये न्यूक्लियस भी इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ पुल कर रहा है और ये इलेक्ट्रॉन भी न्यूक्लियस को अपनी तरफ पुल कर रहा है। हमने तो ये कह दिया कि इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर इसलिए नहीं गिर रहा है क्योंकि ये सर्कुलर पाथ पर है। जैसे ग्रेविटी उस चौक को नहीं गिरा पा रहा है, वैसे ही ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो इलेक्ट्रॉन के ऊपर लग रहा है वो इस इलेक्ट्रॉन को नहीं गिरा पा रहा है। लेकिन आपका इलेक्ट्रॉन वाला फोर्स जो प्रोटॉन पर या आप कह सकते हैं इस न्यूक्लियस पर लग रहा है, वो न्यूक्लियस को क्यों नहीं खींच पा रहा है? तो इसका मेन रीज़न है कि आपके न्यूक्लियस का जो मास होता है विद रिस्पेक्ट टू इलेक्ट्रॉन क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है। अब आप खुद ऐसा सोचिए कि एक रस्सी से एक हाथी को बांध दिया जाए और एक चींटी को बांध दिया जाए और दोनों रस्सी एक दूसरे की तरफ खींच रहे हों, चींटी अपने तरफ रस्सी को खींच रहा हो और हाथी अपने तरफ खींच रहा हो, इक्वल फोर्सेस अगर लगे, मान लीजिए टेन और टेन न्यूटन का फोर्स लगे, तो वो फोर्स किसके ऊपर इफेक्ट ज़्यादा दिखाएगा? या आप कह दीजिए कि पूरी तरीके से किस पर दिखाएगा, चींटी के ऊपर ही दिखाएगा। क्या हाथी कभी भी चींटी की तरफ खींचकर जाने वाला है? जवाब है नहीं। तो पक्की बात है यहाँ पर न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच का कंपेरिजन हाथी और चींटी का ही है। आगे चलकर मैं आपको प्रूफ भी कर कर दिखाऊंगा कि ये बात सच है। With respect to nucleus electron का मास बहुत कम होता है, तो अगर इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के ऊपर फोर्स लगा भी रहा है तो वो न्यूक्लियस के ऊपर कोई खास इफेक्ट डाल नहीं पाएगा, है ना। ठीक, आप दीवार को चाहे जितना फोर्स लगाकर धक्का दे दें, आप में इतनी पावर नहीं कि आप दीवार को डिस्प्लेस कर पाएँ, उसको ढकेल पाएँ, क्योंकि आपके पास उतना ज़्यादा इनर्शिया नहीं है जितना कि उस दीवार के पास है। तो ये इलेक्ट्रॉन भी न्यूक्लियस को अपनी तरफ खींचता तो है, लेकिन इस फोर्स का कोई भी इफेक्ट आपके इस न्यूक्लियस के ऊपर नहीं आएगा। तो आप चाहें तो इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ से हटा सकते हैं। अब उसके बाद बचा आपका जो इलेक्ट्रॉन के ऊपर फोर्स लग रहा है सेंटर की तरफ, अंदर की तरफ, यही फोर्स इस इलेक्ट्रॉन को घूमने के लिए क्या देगा, सेंट्रीपिटल फोर्स देगा। ठीक, इस पॉइंट में यही बात को आपके किसने लिखा है, rutherford ने लिखा है। उन्होंने कहा है कि the centripetal force required for circular motion of electron is provided by electrostatic attraction force between nucleus and electron. जितना भी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स यहाँ लग रहा होगा इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में, वही इसको सर्कुलर पाथ पर घूमने के लिए क्या देगा, सेंट्रीपिटल फोर्स देगा। और अगला है the path of revolving electron is known as orbit और एनर्जी लेवल। ठीक है ना, देखिए जिस पाथ पर आपका इलेक्ट्रॉन क्या करता है, चक्कर काटता है, घूमता है, उस पाथ को हम लोग क्या कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। उसको हम लोग क्या कहते हैं, सर्कुलर एनर्जी लेवल कहते हैं। ठीक, इसको ऑर्बिट कहा जाता है या फिर एनर्जी लेवल कहा जाता है। ये आपके rutherford के मॉडल के कुछ पॉइंट्स हैं। अभी भी इनके कुछ पॉइंट्स हैं जिनको हम लिखेंगे, लेकिन पहले आप इन पांचों पॉइंट्स को एक बार फटाफट देख लीजिए कि आपके rutherford ने एटम को इसी तरीके से इमेजिन क्यों किया। सबसे पहली बात तो उन्होंने एटम को स्फेरिकल और मैक्सिमम हॉलो इसलिए माना था क्योंकि अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट में मैक्सिमम अल्फा पार्टिकल्स आपके एटम को पेनिट्रेट कर कर चले गए थे, गोल्ड फॉइल को पेनिट्रेट कर कर चले गए थे, जिस वजह से आप ये कह सकते हैं कि एटम का मैक्सिमम पार्ट क्या होता है, हॉलो होता है। दूसरा पॉइंट उन्होंने क्या कहा कि एटम के सेंटर पर एक बहुत ही डेंस और पॉजिटिवली चार्ज पार्ट होता है, बहुत छोटा सा होता है, जिसको क्या कहा गया, न्यूक्लियस कहा गया। इसको भी उन्होंने किसके बिहाफ पर इमेजिन किया था, अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट के बिहाफ पर किया था उन्होंने, ना। ठीक, तीसरा पॉइंट उन्होंने बताया in hollow part of atom negatively charged electrons are present which revolve around nucleus, है ना, ठीक। और उन्होंने ये इमेजिन किया कि आपके इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स एटम में पाए जाते हैं, इसको तो थॉम्सन ने पहले प्रूव कर दिया था, तो आपके rutherford को भी तो उसको कहीं ना कहीं सेटअप करना ही था, तो उन्होंने उसको न्यूक्लियस के अंदर सेटअप नहीं किया, न्यूक्लियस से बाहर सेटअप किया ताकि न्यूक्लियस के पॉजिटिव को डिस्टर्बेंस क्रिएट ना मिले या डिस्टर्बेंस उसको ना झेलना पड़े। क्योंकि आप अल्फा स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट अगर एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो आपको न्यूक्लियस पर पॉजिटिव चार्ज मानना ही होगा, ठीक है ना। तो आप न्यूक्लियस के पॉजिटिव को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते थे, इसलिए आपने इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस से बाहर रखा। लेकिन उसको मूविंग स्टेट में क्यों रखा? क्योंकि अगर आप स्टेशनरी स्टेट में उसको इमेजिन करेंगे तो वो प्रोटॉन के इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से क्या होगा, नीचे गिर जाएगा। अच्छा, कई लोग अभी हो सकता है मन में सोच रहे हो, मैंने अभी अभी इससे पहले पॉइंट डिस्कस किया कि भाई <clears throat> न्यूक्लियस तो बहुत मजबूत आदमी है, हैवी है। मैंने कहा न्यूक्लियस को आप हाथी मानिए और इलेक्ट्रॉन को चींटी मानिए, तो फिर इसके पास तो बहुत ताकत है, तो इसको खींच कर क्यों ला नहीं रहा है, है ना, ठीक। गिरा सकता है, सेंट्रीपिटल फोर्स क्या ही बड़ी चीज हो सकती है इसके लिए। लेकिन आप खुद इमेजिन कर कर देखिए, ये जो चौक है इस पर फोर्स लगाने वाला अर्थ भी हाथी की तरह ही है। ये अर्थ भी तो इसके ऊपर ग्रेविटेशनल पुल लगा रहा है, लेकिन जब आप इसको लगातार सर्कुलर पाथ पर घुमाएंगे तो अर्थ का ग्रेविटी इसको नीचे नहीं ला पाता है। ऐसा कैसे पॉसिबल है? सिंपल सी बात समझिए कि आपके किसी भी पार्टिकल के बीच में, जैसे अर्थ अपनी पूरी ताकत से किसी को कभी अट्रैक्ट नहीं करता है, वो सिर्फ आपके वेट के बराबर का फोर्स लगाता है। देखिए, ताकतवर लोग कभी भी अपने ताकत को आपके ऊपर पूरी तरीके से नहीं अप्लाई करते हैं। अर्थ के पास इमेंस पावर है ग्रेविटी अप्लाई करने का, लेकिन वो आपके ऊपर सिर्फ उतना ही ग्रेविटेशनल पुल लगाएगा जिससे कि आप अर्थ के सरफेस पर वर्टिकल मोशन ना कर पाएँ, यानी कि आप अर्थ के सरफेस पर लगातार चिपके रहें, और वो फोर्स कितना होता है आपके वेट के बराबर। तो इसीलिए आपका ये जो न्यूक्लियस है ये भी बहुत पावरफुल है, लेकिन वो इलेक्ट्रॉन पर बहुत इमेंस फोर्स नहीं लगाता है। वो कितना फोर्स लगाता है, उस इलेक्ट्रॉन को जितना बैलेंस बनाए रखने के लिए जरूरी हो, है ना, ठीक। तो आप इस बात को समझ कर रखिएगा। अगली बात हम लोगों ने देखा था कि आपका जो इलेक्ट्रॉन होता है वो जिस पाथ पर चक्कर काट रहा होता है उसको हम लोग ऑर्बिट कहते हैं, एनर्जी लेवल कहते हैं। और इस ऑर्बिटल पाथ पर या सर्कुलर पाथ पर इलेक्ट्रॉन को घूमने के लिए जो सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होता है वो कहाँ से मिलता है, न्यूक्लियस और इलेक्ट्रॉन के बीच लगने वाले इलेक्ट्रोस्टैटिक्स फोर्स से, ठीक है ना। तो ये पांच पॉइंट्स आपके rutherford के हैं जो आपको इमेजिन कर कर यहाँ पर रखने हैं, ठीक है ना। उसके बाद हम लोग इनके अगले पॉइंट्स को जरा डिस्कस कर लेते हैं कि rutherford ने और एटम के बारे में क्या-क्या बताया था। तो देखिए अगला पॉइंट उन्होंने क्या बताया, This centripetal force is equal to electrostatic force. ये हम तो इस वाले पॉइंट में भी लिख चुके हैं कि रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स किसके इक्वल होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के। सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला होता है M V square upon R. अगर कोई भी पार्टिकल किसी सर्कुलर पाथ पर घूम रहा है और उस पार्टिकल का मास एम है, वेलोसिटी v है और सेंटर से डिस्टेंस क्या है, आर है, तो उस पर लगने वाला सेंट्रीपिटल फोर्स एफ जो अंदर की तरफ होगा वो क्या होगा, M V square by R होगा। मास मल्टीप्लाइड बाय वेलोसिटी का स्क्वायर अपॉन में डिस्टेंस फ्रॉम न्यूक्लियस, डिवाइड कर दीजिए, आपको सेंट्रीपिटल फोर्स मिल जाएगा। एफ ई किसी दो चार्ज पार्टिकल्स के बीच में लगने वाला फोर्स, ठीक, तो वो होता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square, ठीक है ना। तो ये फॉर्मूला आपके rutherford ने क्रिएट किया किसी भी एटम के लिए। इसमें अभी हमें वैल्यूज़ भी पुट करने हैं, तो ज़रा वैल्यूज़ पुट कर कर देख लिया जाए। देखिए सबसे पहले सबसे पहले हम लोग यहाँ डिस्कस करेंगे कि हम यहाँ पर Q1 और Q2 क्या रखें, क्योंकि उसी वैल्यूज़ को पुट कर कर हम आगे काम कर सकते हैं। अच्छा, इसमें R से देखिए एक R क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, इसको बॉक्स से भी बाहर कर लिया जाए, पूरा पहले सॉल्व ही कर लेते हैं। एक R से एक R कैंसिल हो जाएगा, बचेगा आपका M V square is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R, where Q one is equal to charge of nucleus. Nucleus पर चार्ज होता है Z into E. Z है एटम का एटॉमिक नंबर। देखिए किसी भी न्यूक्लियस में उतने ही प्रोटॉन होते हैं जितना उसका एटॉमिक नंबर होता है, और एक प्रोटॉन पर चार्ज होता है ई। तो अगर एक प्रोटॉन पर ई होता है, दो प्रोटॉन पर टू ई होता है, तीन प्रोटॉन पर थ्री ई होगा, तो अगर उसके अंदर जेड प्रोटॉन है तो उस पर चार्ज कितना होगा, जेड इंटू ई होगा। और एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज क्यू टू, वो तो सिर्फ क्या होता है, ई ही होता है। तो इन दोनों वैल्यूज़ को अगर हम लोग यहाँ पुटअप कर दें तो देखिए आपको फॉर्मूला क्या मिल जाएगा, मिल जाएगा M V square is equal to one upon four pi epsilon naught Z E into में ई अपॉन आर। आपका इक्वेशन आ गया M V square is equal to one upon four pi epsilon naught Z E square E into E square हो जाएगा। अच्छा, इस इक्वेशन को दोनों तरफ अगर, अगर हम लोग वन बाई टू से क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें, one half M V square is equal to one by eight pi epsilon naught Z E square upon R. तो one half M V square क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी होता है, यानी कि आपको यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के काइनेटिक एनर्जी का क्या मिल जाएगा, फॉर्मूला मिल जाएगा। Kinetic energy is equal to one upon eight pi epsilon naught Z E square upon R. इस फॉर्मूले में देखिए कौन क्या है, तो one upon eight pi epsilon naught एक कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू आपको याद रखनी है, nine by two into ten to the power nine newton metre square पर कूलम स्क्वायर। इसकी वैल्यू होती है, ये कांस्टेंट वैल्यू है। जेड आपका क्या है? एटॉमिक नंबर। जैसे हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है? वन, हीलियम का होता है टू, इसी तरीके से आपको लिखना है। ई क्या है? चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन में से किसी एक का चार्ज, ठीक। और इसकी वैल्यू याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉन के चार्ज या प्रोटॉन के चार्ज की वैल्यू 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलम। और आर क्या है? Distance between nucleus and electron, electron और न्यूक्लियस के बीच के डिस्टेंस को क्या कहते हैं? आर। और एट लास्ट काइनेटिक एनर्जी जो है आपका, ये क्या है? काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो इस फॉर्मूले में इतनी चीज़ें यहाँ पुटअप की गई हैं। आप इलेक्ट्रॉन के काइनेटिक एनर्जी को यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। आपको बस एटम पता होना चाहिए और न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन तक का क्या पता होना चाहिए, डिस्टेंस। अगर दो चीज़ें आपको पता रहेंगी, एटॉमिक नंबर आप रख दीजिए, आर रख दीजिए, बाकी चीज़ें तो इसमें दोनों कांस्टेंट ही हैं। आप उस इलेक्ट्रॉन का क्या बता सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी बता सकते हैं। देखिए इस फॉर्मूले से एक बात तो ये है कि अगर आप न्यूक्लियस से बहुत दूर होंगे, है ना, ठीक, आर यहाँ पर देखिए इन्वर्सली प्रोपोर्शनल आ रहा है काइनेटिक एनर्जी के, यानी कि आप न्यूक्लियस से अगर दूर जाएंगे तो आपका काइनेटिक एनर्जी क्या होते जाएगा, कम, और अगर न्यूक्लियस के पास रहेंगे तो आपका काइनेटिक एनर्जी क्या रहेगा, ज़्यादा, ठीक है ना। हम आगे भी इन पॉइंट्स पर और डिस्कशन करेंगे। आज के लेक्चर को हम लोग यहीं तक रखते हैं। इतने पॉइंट्स को अच्छे से रिवाइज़ करिएगा और जो टॉपिक्स आपको क्लियर ना हो पाएँ कमेंट सेक्शन में उसको आप बताइएगा। आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी अगले लेक्चर में।